Hello student, good afternoon. आप लोग कैसे हैं? उम्मीद है सब अच्छे होंगे, घर पर होंगे और इस समय लॉकडाउन के नियमों का पालन कर रहे होंगे। मैं Devendra Pandey, assistant professor, computer science department, Pentium point technical college Rewa से आपके लिए online class लेके प्रस्तुत हुआ हूँ। आज का हमारा टॉपिक है data link layer. जैसा कि पिछले टॉपिक से हम आपको कंप्यूटर नेटवर्क का रिवीजन करवा रहे हैं और जितने भी यूनिट हैं उन सभी यूनिट को वन बाय वन रिवाइज करेंगे। तो कल हमने रिवाइज़ किया था कि कंप्यूटर नेटवर्क में ओएसआई मॉडल की बाकी लेयर या फिजिकल लेयर क्या होती है, फिजिकल लेयर के कौन-कौन से कंपोनेंट हैं और फिजिकल लेयर के कुछ एमसीक्यू के बारे में भी हमने आपको बताया था। आज हम आपको ओएसआई रेफरेंस मॉडल की second layer data link layer के बारे में बताने जा रहे हैं। यह लेयर ओएसआई मॉडल की दूसरी लेयर है जिसमें आ, हम फिजिकल लेयर और नेटवर्क लेयर के बीच के कम्युनिकेशन का वर्क करते हैं और जो भी डाटा ट्रांसमिशन करते हैं वह डाटा ट्रांसमिशन किस प्रकार से हो सकता है, किस फॉर्म में होता है, कैसे उसको कंट्रोल किया जाता है, इन सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ हम आपको data link layer के बारे में आज बताने जा रहे हैं। तो जैसा कि बताया गया है कि data link layer को ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन या ओएसआई की दूसरी परत कहा जाता है और जिसकी जिम्मेदारी यह एक फिजिकल नेटवर्क लिंक के अंदर डाटा को ट्रांसमिट करना होता है। तो इसका कहने का मतलब यही है कि जो ओएसआई मॉडल या ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन मॉडल हमने पढ़ा था, उस मॉडल की जो पहली लेयर होती है फिजिकल लेयर, और उस लेयर का कार्य होता है नेटवर्किंग का कार्य होता है, टोपोलॉजी का कार्य होता है। अब वह नेटवर्क से, वह टोपोलॉजी से डाटा कैसे ट्रांसमिट होगा और किस प्रकार से किस फॉर्म में ट्रांसमिट होगा, यह रिस्पॉन्सिबिलिटी data link layer की होती है। इस लेयर के अंतर्गत कई महत्वपूर्ण कार्य किए जाते हैं, जैसे कि हमने बताया कि डाटा को कंट्रोल करना, डाटा के एरर को कंट्रोल करना, डाटा को कन्वर्ट आदि करना। देखते हैं, ब्रॉडकास्ट नेटवर्क के सारे सिस्टम समान लिंक में होते हैं। इस लेयर का काम तब और कठिन हो जाता है जब ये एक ही कोलिजन डोमेन में बहुत सारे होस्ट को डील कर रहा होता है। तो इसका कहने का मतलब ये है कि जो डाटा लिंक लेयर है उस लेयर के कई सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती हैं, लेकिन उस रिस्पॉन्सिबिलिटी में एक महत्वपूर्ण कार्य यह होता है कि यदि नेटवर्किंग के दौरान मल्टीपल नेट मल्टीपल ब्रॉडकास्टिंग की जा रही है या एक ही चैनल में कई सारे यूज़र्स को नेटवर्किंग की जा रही है, शेयरिंग की जा रही है, उस समय कोलिजन की प्रॉब्लम हो सकती है, टकराव डाटा के फ्रेमिंग के कोलिजन क्रिएट हो सकता है। तो उस कोलिजन्स को कंट्रोल करना एक डाटा लिंक लेयर के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वर्क होता है। नेक्स्ट लाइन जैसे दिया है, ये बिट ये bit by bit data transmit करता है और उस स्ट्रीम को सिग्नल में बदलता है और उसे अंदर के हार्डवेयर में भेजता है। फिर डाटा लिंक लेयर हार्डवेयर में उस डाटा को इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल के रूप में प्राप्त करने के बाद फ्रेम में बदलता है और ऊपर वाले परतों को पहुंचाना का काम करता है। तो इसका एक महत्वपूर्ण ये भी वर्क बताया गया है कि जो डाटा लिंक लेयर होती है उस डाटा लिंक लेयर का एक और महत्वपूर्ण क्या कार्य होता है कि जो भी हमारा डेटा है, जो हमारा डेटा बिट है, उस डेटा को इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल से प्राप्त करते हुए उसे फ्रेम के रूप में कन्वर्ट किया जाता है। फ्रेम के रूप में कन्वर्ट करने के पश्चात ही वह फ्रेम को ट्रांसमिट किया जाता है। जब फ्रेम को ट्रांसमिट करते हैं तो हमने बताया था कि फ्रेम में कई पार्ट होते हैं, जिन्हें हम फ्रेम का हेडर, फ्रेम का डेटा और फ्रेम के जो कंफर्मेशन बिट वगैरह होते हैं वो सब प्रत्येक फ्रेम में ऐड कर दिए जाते हैं, जिससे फ्रेम का डेटा, फ्रेम की सिक्योरिटी रूल्स, ये सारे प्रोटोकॉल के द्वारा निर्धारित कर दिए जाते हैं कि यह फ्रेम सही तरीके से ट्रांसमिट होगा, सही एड्रेस में ट्रांसमिट होगा और उसका जो कंफर्मेशन है, रिलायबिलिटी है, वो भी आपको मिल जाती है। अब यहाँ पर हम आपको बताने जा रहे हैं कि जो डाटा लिंक लेयर की क्या-क्या विशेषताएँ हो सकती हैं। तो जैसा कि पहला बताया गया है कि जो डाटा लिंक लेयर का एक वर्क होता है फिजिकल एड्रेसिंग का कार्य करना, क्योंकि जो नेटवर्क एड्रेसिंग के किसी नेटवर्क में नोड के अंदर जितने भी प्रकार के ट्रैफिक होते हैं उन ट्रैफिक को कंट्रोल या स्विच करने के लिए, रूट कर रूट करने के लिए हमें इस नेटवर्क एड्रेसिंग की आवश्यकता होती है। तो डाटा लिंक लेयर का कार्य जो है एड्रेसिंग का कार्य भी होता है। जैसे कि हमने आपको बताया था कि कंप्यूटर सिस्टम में जो स्टैटिक एड्रेस और लॉजिकल एड्रेस होते हैं वह सभी एड्रेस का निर्धारण करना और जो मैक एड्रेस आदि होता है, हमने बताया था मीडियम एक्सेस कंट्रोल के अंतर्गत जो मैक एड्रेस होता है वो सब एड्रेसिंग का कार्य सेकंड लेयर में ही किया जाता है। फिर अगली विशेषता दी गई है एरर नोटिफिकेशन। मतलब जब कोई भी डाटा लिंक लेयर के अंतर्गत एक महत्वपूर्ण फीचर है कि जब हम कोई डाटा ऊपरी लेयर से प्राप्त करते हैं और नेक्स्ट लेयर में ट्रांसमिट करते हैं तो उस समय होने वाली एरर को भी हमें स्क्रीन में या यूज़र के समक्ष रिप्रेजेंट करना होता है। तो एरर नोटिफिकेशन का मतलब है कि जब हम कोई फ्रेम ट्रांसमिट करते हैं, वह फ्रेम ट्रांसमिशन के दौरान यदि किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम क्रिएट होती है, कोई भी फ्रेम सही तरीके से ट्रांसमिट नहीं होता है या फ्रेम कहीं पर मिस हो जाता है तो इन सभी प्रॉब्लम के बारे में जो एरर रिप्रेजेंट का कार्य है वो एरर नोटिफिकेशन कहलाता है। तो ये पहले से ही कंफर्मेशन के द्वारा या हैंड शेकिंग के द्वारा किसी भी तरीके से अलग-अलग टेक्निक में एरर को शो करने का कार्य भी कर लिया जाता है। फिर फ्रेमिंग सीक्वेंस। फ्रेमिंग सीक्वेंस में जैसे हमने बताया कि जितने भी प्रकार के डेटा ट्रांसमिट होते हैं वह सभी डेटा फ्रेम के रूप में ट्रांसमिट होते हैं। अब जितने भी फ्रेम हैं वो एक साथ ट्रांसमिट होते हैं, लेकिन उन सभी फ्रेम का एक सीक्वेंस नंबर होता है और वे अपने सीक्वेंस में ही ट्रांसमिट होते हैं, जिससे कि इन सभी फ्रेम के बीच में कहीं पर कोलिजन्स या टकराव की समस्या ना हो। और अगर फ्रेम का क्रम चेंज होता है तो उसकी भी जानकारी इसको रखना पड़ता है। इस तरीके से जो डाटा है वो सही तरीके से सही सीक्वेंस में ट्रांसमिट होना चाहिए। तो और स्टार्टिंग से लेकर एंड तक उसकी जो इंटीग्रिटी की जांच है वो सही तरीके से होनी चाहिए। ये कार्य भी फ्रेम सीक्वेंसिंग के अंतर्गत किया जाता है। फिर अगला है फ्लो कंट्रोल। फ्लो कंट्रोल का मतलब होता है कि जब हम एक चैनल से कोई भी डेटा ट्रांसमिट करते हैं, उस समय वह चैनल में कितनी डेटा ट्रांसफ़र ट्रांसफ़र की कैपेसिटी है, कितनी उसकी बैंडविड्थ है, उतना ही डेटा ट्रांसमिट किया जाना चाहिए। यदि हम उसके कैपेसिटी से अधिक या कैपेसिटी से कम डेटा ट्रांसमिट करते हैं तो वह नेटवर्क चैनल में प्रॉब्लम क्रिएट होगी, या तो फिर डेटा का कंजेशन या डेटा का इकट्ठा हो जाएगा, फ्रेम इकट्ठा हो सकते हैं। तो डेटा किस चैनल में कितना ट्रांसमिट हो, कितनी क्षमता में ट्रांसमिट हो, इसके लिए भी कंट्रोल करना इसका प्रमुख वर्क होता है। तो जैसे कि हमने आपको बताया था कि डाटा प्रवाह के दौरान, डाटा सेंडिंग के दौरान ओवरफ्लो और अंडरफ्लो की प्रक्रिया ना हो, इसके लिए भी फ्लो कंट्रोल की ज़िम्मेदारी होती है। ओवरफ्लो का मतलब यह होता है कि जब हम डेटा ट्रांसमिट करें तो वह डेटा उतना ही ट्रांसमिट हो जितने बिट के ट्रांसमिट की क्षमता है। अगर हम एक्स्ट्रा डेटा ट्रांसमिट कर देते हैं तो वहाँ पर हमारा डेटा का जो कंजेशन है, जमाव है, वो हो जाता है और ऐसा करने से नेटवर्किंग में प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। तो इस तरीके से मैंने आपको बताया कि जो डाटा लिंक लेयर है, उस डाटा लिंक लेयर की कौन-कौन सी महत्वपूर्ण विशेषताएँ हैं, जिसमें physical addressing, error controlling, frame sequencing और फ्लो कंट्रोल, इन सब के बारे में मैंने आपको आज बताया है। और इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक में मैं और भी जो मीडियम एक्सेस कंट्रोल या लॉजिकल लिंक लेयर के जो भी सब लेयर होती हैं, ध्यान दीजिएगा, जो लॉजिकल लिंक लेयर की सब लेयर होती हैं, जिसे मैक लेयर और लॉजिकल लिंक कंट्रोल लेयर कहते हैं, तो यह दोनों ही लेयर के बारे में भी हम आपको नेक्स्ट बताएंगे। Okay, thank you.